दोस्तो आज की इस वीडियो में आपको सलमान खान की अपकमिंग फिल्म भारत से कुछ नई अपडेट्स देने वाला हूँ तो दोस्तो शुरू करने से पहले आपको बता दू कि आप इस वीडियो के आंत तक जरूर बने रहें हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ यस और आप देख रहे हैं ब्रेक फास्ट मीडिया नेटवर्क दोस्तो अगर बात की जाए सलमान खान की फिल्म भारत की तो इस फिल्म को चार जून को दुबई में रिलिज किया जाना है उसके बाद 5 जून को पूरी दुनिया भर में रिलिज की जाएगी और रिपोर्ट स्कीमा ने तो इस फिल्म को तिरपन देशों में रिलिज किया जा रहा है जिसमें से ओवर्सीज में कई सारे देशों में इस फिल्म की एडवांस बुकिंग सुरू की जा चुकी है जैसे कि दोस्तों आस्ट्रेलिया, यूए, यूएस, लंडन और फिर जर्मनी, कैनिडा इन सभी देशों में इस फिल्म की टाबर्तोर एडवांस बुकिंग जारी है आपको बता दू कि इन में से कई फियेटरों में एडवांस बुकिंग ओपन होते ही खत्म हो गए क्योंकि दोस्तों सलमान खान के फैन फॉलाइंग का जादू, विदेशों में भी फैन्स के सरचट कर बोल रहा है वहीं दोस्तों एक्सपर्ट के आकड़े बता रहे हैं कि इस फिल्म को तिरपन से ज़्यादा देशों में करिब 7000 से ज़्यादा स्क्रीन पर लिच्च की जाएगी आपको बता दू कि जिस तरह का रिस्पॉंस इस फिल्म को दुनिया भर से मिल रहा है कहा जा रहा है कि उस तरह का रिस्पॉंस हॉलिवूड फिल्मों को भी नहीं मिलता है ऐसे में ये देखना काफी दिल्चस्प रहेगा कि ये फिल्म दुनिया भर में कौन-कौन सी रिकॉर्ड्स को तोरता है वहीं दोस्तो इस फिल्म की बात करें तो इस फिल्म में सलमान खान के साथ कट्रीना कैप, दिसा पटानी, सुनुल ग्रोबर और तब्बू जैसे कलाकार हैं वहीं दोस्तो इस फिल्म के टीजर, ट्रेलर और फिर पांच बहतरीन सौंग्स को सोसल मीडिया पर रिलिज किया जा चुका है और फैंस के दोरा काफी ज़्यादा पसंद किया गया है वहीं दोस्तों सु्तरो की माने तो भारत फिल्म की एडवांस बुकिंग अब भारत में भी शुरू करने की तैयारी हो रही है आपको बता दे कि भारत में इस फिल्म की एडवांस बुकिंग कल से यानि की 28 तारिक से चुनिंदा कुछ थियेटरों में शुरू कर दिया जाएगा हलाकि दोस्तों इन रिपोर्ट्स को मद्दे नज़र रखते हुए आपको क्या लगता है आपके हिसाब से इस फिल्म का बॉक्स ओफिस पर क्या परफॉमेंस हो सकता है कमेंट सेक्सन में जरूर कमेंट करें और हमारे ये निउज अगर आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप नए विजिटर हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले